नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel crack now पर। और आज हम लोग देखने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक वन बिहार के वन्य जीव अभ्यारण्य। इससे लगातार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और गलती होने की संभावना इसमें ज्यादा इसलिए रहती है क्योंकि आप सिर्फ वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, इस क्रम से पढ़ते हैं, तो उससे क्या होता है कि कंफ्यूजन होने की संभावना ज्यादा रहती है और एग्जाम में आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आज उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हमने नया तरीका एक खोजा है कि हम क्या करेंगे, इसको मैप के थ्रू पढ़ेंगे। पहले मैप देखेंगे कि जैसे अररिया में कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य है, पश्चिमी चंपारण में कौन सा है, कैमूर में कौन सा है। तो इससे क्या होगा कि आपको कंफ्यूजन नहीं होगा और आराम से आप पढ़ पाएंगे। ठीक है, तो इसको देखेंगे। आज शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि अभ्यारण्य होता क्या है। तो अभ्यारण्य दो शब्दों से मिलकर बना है। अगर इसको हम तोड़ें तो अभय और अरण्य, इन दो शब्दों से में टूट जाता है। इसका मतलब होता है कि अभय घूमे जानवर, कहां पे? अरण्य में। अरण्य मतलब होता है स्थान, जगह। तो इस ये इस कुछ इस तरह बनता है, अभय घूमे जानवर अरण्य में। तो जानवरों को अभय तरीके से घूमने के लिए, आजादी देने के लिए अभ्यारण्य का निर्माण किया जाता है। और कौन करता है? सर, केंद्र सरकार या राज्य सरकार, जैसा उचित समझे, समय समय पे अभ्यारण्य का स्थापना करती हैं। और वहां पे बहुत सारी जो जरूरी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं मानवों के लिए या फिर शिकार के लिए प्रतिबंध लगाए जाते हैं ताकि उनको सुरक्षित किया जा सके। तो इन्हीं अभ्यारण्य को हम देखेंगे बिहार में कौन कौन से वन्यजीव अभ्यारण्य हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, उनको हम पढ़ेंगे आज। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं हम पश्चिमी चंपारण से, क्योंकि यहाँ पे आपके दो वन्यजीव अभ्यारण्य पाए जाते हैं। अगर पहले वन्यजीव अभ्यारण्य की यहाँ पे बात करें तो वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य यहाँ पे मिलता है, ठीक है। और दूसरे की अगर बात करें तो उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य मिलता है। मैं सिर्फ नाम नाम लिखूंगा, आगे आप समझ जाइएगा कि वन्यजीव अभ्यारण्य है। तो मैंने क्या बताया आपको, पश्चिमी चंपारण में दो वन्यजीव अभ्यारण्य मिलते हैं आपको, वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य और उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। और इनके बारे में अगर मैं बताना चाहूं वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में, तो इसमें आपको बाघ, स्लॉथ बियर, चीता, सांभर ये सब मिलते हैं। और उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये बेतिया से पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित है, तो इस ये याद रखिएगा, लेकिन है ये भी पश्चिमी चंपारण में। और वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य भी पश्चिमी चंपारण में है। अब पश्चिमी चंपारण हम पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे एक चीज और हम बहुत इंपॉर्टेंट देख लेते हैं कि बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान पश्चिमी चंपारण में ही है, ठीक है। एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है, उसका नाम क्या है? वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान, जिसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है। कब की गई थी? उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना की गई थी और ये भी आपके पश्चिमी चंपारण में ही है। तो पश्चिमी चंपारण के बारे में मैंने आपको तीन बातें बताई। पहला कि यहाँ पे वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य है, दूसरा उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य भी यहाँ पे है, और तीसरा एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान। ये ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान, और वो कहाँ पे है? पश्चिमी चंपारण में, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई थी, ठीक है। और मैंने इसके बारे में क्या बताया आपको वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में? स्लॉथ भी है, टाइगर, ये सब जो पाए जाते हैं वो मैंने आपको बताया। चलिए ये हो गया आपका। अब दूसरा देखते हैं कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य को आप कभी नहीं भूलेंगे क्योंकि नाम भी इसका कैमूर है और कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य कैमूर जिले में ही पाया जाता है। तेरह सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर में ये फैला है। आपको मैंने बताया था जब मैं पिछली वीडियो बना रहा था जिसमें मैंने आपको आ, इनकी नदियों के बारे में पढ़ाया था, मैंने मैपिंग कराई थी आपकी, तो उसमें बताया था कि कैमूर में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? जंगल बहुत अधिक पाया जाता है और जनसंख्या घनत्व बहुत कम है। तो तेरह सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर में ये फैला है कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य और इसमें बाघ, तेंदुआ, चीतल, मगरमच्छ ये सब पाए जाते हैं। बहुत से जलप्रपात यहाँ मिलते हैं कैमूर जल वन्यजीव अभ्यारण्य में, तो इसलिए बहुत सुंदर जगह है घूमने के लिए, लोग यहाँ पे बहुत आते हैं, पर्यटक दूर दूर से। तो याद रखिएगा कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य, मैं लिख भी देता हूँ, इसका नाम भी कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य ही है, ठीक है। कंफ्यूज मत होइएगा, मैं वन्यजीव अभ्यारण्य को शॉर्ट ट्रिक में लिख दिया है। तीन हमने पढ़ लिए हैं। अगला हम देखते हैं बरेला सलीम अली या सुब्बा राव साहनी, जुब्बा राव साहनी वन्यजीव अभ्यारण्य आपका है वैशाली में, ठीक है। ये नाम याद रखिएगा, बरेला सलीम अली जुब्बा राव वन्यजीव अभ्यारण्य मैं लिख देता हूं अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो तो। ये वैशाली में पाया जाता है, बरेला, ठीक है, सलीम अली और जुब्बा राव वन्यजीव अभ्यारण्य। तो ये आपका पाया जाता है वैशाली में। उन्नीस सौ सत्तानवे में इसकी स्थापना हुई थी, ये अगर आप याद रखना चाहें तो।
और यहाँ पे आपको चीता, सांभर ये सब आपको मिलेंगे वैशाली जिले में। आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि बरेला, सलीम अली, जुब्बा राव ये वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, तो वैशाली में है। आपसे पूछा जाएगा वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, तो आप याद रखिएगा पश्चिमी चंपारण में है। मिलान करने के लिए ज्यादा चांसेस रहते हैं कि मिलान करने के लिए आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा और आपको मिलान करना होता है वहां पे, ठीक है। तीन चार आपको दे दिए जाएंगे, आपको उनमें से मिलान करना होगा। और मुझे लगता है कि आपने मैप में अगर देख लिया है तो आपसे गलती होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। अगला फिर हम देखते हैं बिहार की राजधानी पटना में संजय गांधी जैविक उद्यान के नाम से यहाँ पे संजय गांधी जैविक उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य है पटना में। और ये बहुत ज्यादा फेमस है क्योंकि यहाँ पे गेंडा के प्रजनन के लिए देश में प्रथम स्थान है, ठीक है। गेंडा के प्रजनन के लिए देश में प्रथम स्थान है इसका भारत में। किसका? संजय गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य का पटना जिले में है ये आपका। और प्रजनन के मामले में, गेंडा प्रजनन के मामले में इसका देश में प्रथम स्थान है। और एक और चीज है यहाँ पे, ये आकर्षण का केंद्र रहता है, हो सकता है पूछ ले कभी, तो यहाँ पे ग्यारह कमरों का आपका सांप का घर है, सांप स्नेक, उसका यहाँ पे घर है जो बनाया गया है ग्यारह कमरों का, जो आकर्षण का केंद्र रहता है। तो ये पटना के बारे में है, पटना जिले में आपका संजय गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य है। इसकी अभी हम ट्रिक देखेंगे तो आपको ये आसानी हो जाएगी ट्रिक के साथ इनको समझने में। जो भी इंपॉर्टेंट है उनके बारे में मैंने ट्रिक बना दी है, तो ट्रिक से आप समझ जाएंगे, कुछ तो नाम से ही पता चल जाएंगे। तो वो वीडियो के अंत में मैं आपको ट्रिक भी बता दूंगा, परेशान मत होइए। फिर अगला है आपका नालंदा जिला। नालंदा में आपका पंत या राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य है। पहले इसको पंत के नाम से जाना जाता था, लेकिन अभी नाम बदल के इसको राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य कर दिया गया है। प्रेजेंट में इसका अगर नाम आएगा तो हो सकता है कि आपको राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य पूछे, ठीक है। लेकिन इसका पहले क्या नाम था, तो पहले इसका पंत था, पंत या राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य। इसके बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है नालंदा के यहाँ कि यहाँ पे एकमात्र आश्रयणी है, ठीक है। यहाँ पे एकमात्र आश्रयणी, ये याद रखिएगा, इकलौता आश्रयणी है यहाँ का, तो क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। इकलौता आश्रयणी नालंदा में, यानी पंत वन्यजीव अभ्यारण्य और इकलौता आश्रयणी नालंदा जिले में है। क्वेश्चन पूछ सकता है क्योंकि जो इकलौते होते हैं उनसे संभावना बनती है कि क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है। तो याद रखिएगा ये नालंदा में पंत वन्यजीव अभ्यारण्य या राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य और इकलौता एकमात्र आश्रयणी अगर कहीं पे है तो वो भी नालंदा जिले में है, क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अभी मैं जब आपको ट्रिक बताऊंगा इनकी तो और आसान हो जाएगा आपके लिए, ये कंफ्यूज मत होइए अभी आराम से अगर समझ नहीं आया। वैसे मुझे लगता नहीं कि मैप पे पढ़ाने के बाद आप भूलेंगे, इस मैप को आप याद रख लीजिएगा। इस मैप की आपको जो फोटो है वो भी हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जैसे हम अक्सर प्रदान करते हैं, तो उससे भी आपको समझ में आ जाएगा। एक बार और वीडियो देख लीजिएगा तो दिक्कत खत्म हो जाएगी। चलिए अगला है गया। गया में आपका गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य मिलता है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी। तो आपको पता है, देखिए इसमें तो आपको कोई कंफ्यूजन होगा ही नहीं, गया किसके लिए जाना जाता है? भगवान गौतम बुद्ध के लिए। इनको यहाँ पे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी किस नदी के किनारे, ये आपको बताना है। ये आपका आज का क्वेश्चन है कि भगवान गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस नदी के किनारे हुई थी। ये मैं पहले बता चुका हूं, अगर आपने मेरी नदियों वाली वीडियो देखी होगी तो बिल्कुल आप बता पाएंगे, नहीं देखी है तो देख लीजिए। और इसका आंसर आपको सबको कमेंट बॉक्स में मुझे देना है कि भगवान बुद्ध को ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है पहले प्रीवियस ईयर के पेपर्स में, तो आपको बताना है भगवान गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस नदी के किनारे हुई थी। ठीक है, तो हम क्या पढ़ रहे हैं, गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य गया में है, पच्चीस पॉइंट आठ तीन वर्ग किलोमीटर में ये फैला है गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य। उन्नीस सौ छिहत्तर में मैंने बताया इसकी स्थापना हुई थी। चीता, सांभर, तेंदुआ वगैरह इसमें पाए जाते हैं, हिरन पाए जाते हैं। तो ये गया के बारे में था गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य। फिर आपका अगला देखते हैं हम लोग अररिया जिला, आप देख पा रहे हैं ऊपर मैप में। तो अररिया में आपके है परमान वन्यजीव अभ्यारण्य। कौन सा है? परमान वन्यजीव अभ्यारण्य। तो ये पूरा नहीं लिख रहा हूं, परमान वन्यजीव अभ्यारण्य। इसके बारे में आप याद रखिए कि ये परमान नहीं है, ये एक्चुअल शब्द है प्रमाण, लेकिन ये बोलते बोलते इसको देशज तद्भव भाषा में इसको प्रमाण को परमान कर दिया गया। प्रमाण प्रमाण परमान, गांव में आप जानते हैं ऐसे बोला जाता है। तो परमान वन्यजीव अभ्यारण्य या प्रमाण वन्यजीव अभ्यारण्य, सुदन शाह नाम के एक व्यक्ति थे, इन्होंने इसकी खोज की थी। क्या नाम था? सुदन शाह। कभी पूछ ले तो हो सकता है आप याद रखिए, सुदन शाह नाम के ये व्यक्ति थे, इन्होंने इसको खोजा था परमान वन्यजीव अभ्यारण्य को उन्नीस सौ पिचानवे में। और इसमें ऐसा माना जाता है कि पंद्रह से बीस इसमें डॉल्फिन है वर्तमान समय में, अररिया जिले में है परमान वन्यजीव अभ्यारण्य। सुदन शाह ने इस, देखिए आपसे ज्यादातर इतना डिटेल पूछेगा नहीं, मैं सोचता हूं कि अगर आपको बता दूं तो थोड़ा बेहतर ही रहेगा। हो सकता है कभी आपसे कहीं कुछ ना कुछ ऐसी चीजें पूछ ली जाए, बन जाए, जनरल नॉलेज के लिए भी आपको पता होना चाहिए। तो आपसे तो सिर्फ इतना पूछेगा कि परमान वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे, आप मैच कर देंगे कि अररिया में है, ठीक है, इतना ही होगा। तो चलिए अगला देख लेते हैं। अगला है आपका भागलपुर जिला, आप देख पा रहे हैं भागलपुर जिला में है आपका विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन या विक्रमशिला गंगे डॉल्फिन अभ्यारण्य आपके भागलपुर जिले में है। उन्नीस सौ नब्बे में इसको डॉल्फिन अभ्यारण्य के रूप में मान्यता दी गई थी सरकार के द्वारा आपके भागलपुर जिले में। और ऐसा माना जाता है कि इसमें से इसमें अभी वर्तमान समय में दो सौ चालीस से पाँच सौ डॉल्फिन इसमें है, ठीक है। यहाँ पे कहां पे? विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन वन या फिर विक, विक्रमशिला गंगेर डॉल्फिन अभ्यारण्य कहां पे है आपका? भागलपुर में। तो ये याद रखिएगा, विक्रमशिला है यहाँ पे, विक्रमशिला गंग वन्यजीव अभ्यारण्य भागलपुर जिले में दो सौ चार दो सौ चालीस से पाँच सौ और उन्नीस सौ नब्बे में इसकी हुई थी स्थापना, ये भी याद रखिएगा। अगर वैसे पूछता नहीं है स्थापना के बारे में, बहुत जल्दी पूछेगा नहीं, फिर भी आपको अगर याद रखना हो तो उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना हुई थी, ये आप याद रख सकते हैं। अगला और अंतिम वन्यजीव अभ्यारण्य है आपका मुंगेर जिले में। कहाँ पे है? मुंगेर में। ये देखिए प्रमुख मैंने सारे बता दिए हैं जो मोस्टली इंपॉर्टेंट थे, अगर एक आध कोई छूट गया होगा तो ऐसा पूछा नहीं जाएगा। वैसे मुंगेर में अंतिम और प्रमुख है, ये जितने भी मैंने बताए हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं, इसमें से ही पूछा जाएगा मोस्टली, ठीक है। अगला मुंगेर में आपका है भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य। कौन सा है? भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य। भीम बांध भी इसको पढ़ा जाता है और भीम बंद भी इसको पढ़ा जाता है, तो ये कंफ्यूज मत होइएगा, भीम बांध भीम बंद वो इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेशन में कभी कभी दिक्कत हो जाती है। तो हिरण, बाघ, सांबर, तेंदुआ, जंगली सुअर वगैरह इसमें पाए जाते हैं। भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य या भीम बंद वन्यजीव अभ्यारण्य, ये इसमें याद रखिएगा। और अगर इसके बारे में एक कहानी प्रचलित है, आप जानना चाहें तो भीम बांध की जो महाभारत के समय जो पांडव लोग थे वो जब अज्ञातवास अपना पूरा कर रहे थे तो अज्ञातवास के समय वो यहाँ पे मुंगेर जिले में आए थे और मुंगेर जिले में आने के बाद उन्होंने अपनी जीविका के लिए जो भीम थे, आप जानते हैं वो काफी भीमकाय थे, पहलवान थे, तो उन्होंने अपनी जीविका के उपा, जीविका उपार्जन के लिए मुंगेर जिले में दो अलग अलग स्रोतों को एक साथ जोड़ा था, तो उसी को भीम बंद बोला जाता है और उसी के नाम पे भीम बंद या भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य है ये मुंगेर जिले में, ठीक है। तो याद रखिएगा। अब मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूं आसानी से, ताकि आपका ये आ, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उनकी मैं ट्रिक आपको बता देता हूं कि आप अगर उस ट्रिक को अच्छा लगे तो आप याद कर लीजिएगा, नहीं अच्छा लगे तो आप छोड़ दीजिएगा, लेकिन मुझे लगता है कि इंपॉर्टेंट रहेगी ट्रिक आपके लिए। तो ट्रिक है पराए सपने बांचे पंतनाल विक्रम भागे। क्या है? इसको आप इसी तरह लिखिएगा जैसे मैं लिख रहा हूं, पराए सपने बांचे, ठीक है, पंतनाल विक्रम भागे। इसको इसी तरह समझ लीजिए कि पराए सपने बांचे पंतनाल विक्रम भागे। जब आप इस ट्रिक को कर लेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए अब अगर हम इसको अलग करें तो पा और रा आ रहा है, ठीक है, पे और रे, पहले इसको पे रे को पराई को अलग कर लीजिए। तो पराई में मैंने आपको क्या बताया था, परमान, ठीक है। तो परमान, पराई से क्या बनेगा आपका, पराई को अलग ले लें तो यहां से बन गया परमान। फिर आपका क्या आ रहा है, आए, ठीक है, आए से अररिया। और किसी में आप देख लीजिए कहीं पे भी आपको यह नहीं मिलेगा, क्या नहीं मिलेगा, यह नहीं मिलेगा, या नहीं मिलेगा। तो ये या को आप अलग कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, अररिया, ठीक है। आपका एक अलग हुआ, पराई हो गया कंप्लीट। फिर है आपका सपने, क्या है आपका, सपने। तो अब देखिए आपको यहाँ पे सपने कहाँ मिल रहा है, कहीं मिल रहा है आपको सपने, पे मिल रहा है, ठीक है। अब आप अपना से पे अलग कर लीजिए। तो मैंने आपको बताया था कि सब यहाँ पे पटना में क्या है, संजय गांधी, तो संजय गांधी का से और पे का पटना, ठीक है। तो संजय गांधी आपका कहाँ हो गया, पटना में। समझ आया आपको, संजय गांधी पटना, पराई ये पर ये हो गया आपका परमान अररिया, दो हो गए, से से संजय, पे से पटना, तो संजय गांधी आपका पटना में हो गया। फिर है आपका बांचे, ठीक है। तो बांचे से कैसे समझेंगे आप, चे आपको कहीं पे मिल रहा है, चे मिल रहा है आपको चंपारण में मिल गया, और बे से आपका क्या मिल गया, वाल्मीकि, ठीक है। वाल्मीकि वन्य जीव अभ्यारण्य आपका कहाँ पे हो गया, चंपारण में हो गया। अब यहाँ पे एक चीज और आप याद रखिए, चंपारण में एक और कौन सा है, उदयपुर है, तो उसको आप ऐसे ही आसानी से याद रखिए, उसमें आपको कंफ्यूजन होगा नहीं, क्योंकि आपको अगर एक भी इन दोनों में से याद है तो आसानी से आपको याद हो जाएगा। फिर आगे है आपका पंत नाल। तो पंत आपको कहाँ पे बताया था मैंने, पंत बताया था, पंत या राजगीर बताया था नालंदा में, तो पंत से ये हो गया, नाल से आपका नालंदा हो गया, ठीक है। समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है आपको? अच्छा लगे तो आप जरूर बताइएगा। नाल का मतलब क्या होता है वैसे कोई बताएगा? नाल का मतलब होता है इसमें पंजाबी भाषा में सात। तो अगर आप इस पूरी लाइन को भी देखें ना तो इसका मतलब निकलता है। ये ऐसे ही नहीं ट्रिक बनाई है मैंने, पराए सपने बांचे, दूसरों के सपने बांटता हुआ पंत के साथ विक्रम भाग रहा है इधर से उधर, ये इसका मतलब निकलता है ट्रिक का, ठीक है। तो विक्रम, अब विक्रम से आपको क्या बन रहा है, विक्रमशिला, ठीक है। विक्रमशिला कहाँ पे है, भागल भागलपुर में। तो भागलपुर में क्या है, विक्रमशिला पर, ठीक है। अब आपके तीन बचे हैं, तो कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य तो आपको कोई दिक्कत होगी नहीं, कैमूर में ही है। गया में भगवान गौतम बुद्ध के लिए है, तो गौतम बुद्ध गया, ठीक है। फिर आपका वैशाली बचा, तो वैशाली में आपको पता है इतना अलग है एकदम, सलीम अली, जुब्बा राव, ये आप आराम से अलग कर पाएंगे। रह गया मुंगेर का, तो मुंगेर को मैंने आपको क्या है यहाँ पे? भीम बांध है। अब अगर आपको क्वेश्चन आएगा भीम बांध, तो उसको तो आप बड़ी आसानी से खुद ही अलग कर पाएंगे कि इसमें ही नाम छिपा है, ठीक है। भीम बांध में ही मुंगेर का नाम छिपा है, इसलिए इसकी ट्रिक की जरूरत नहीं थी, क्योंकि ये देखिए भीम तो भी और मैं, मैं में क्या छिपा है? मुंगेर छुपा है। तो इस तरह आप इसको अलग कर पाएंगे। आप इस ट्रिक को समझ गए होंगे, बड़ी आसानी हो जाएगी इसको समझने में। अगर वीडियो कैसा लगा ये जरूर बताइएगा, अच्छा लगा हो तो शेयर करिए दोस्तों के साथ। ये बताइएगा कि अगली वीडियो किस पे बनानी है अगर आपको जरूरत लगती है तो। तब तक के लिए thank you so much, all the best.